Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नवोदय विद्यालय समिति में क्लास 11th क्लास में आप कैसे admission ले सकते हैं, ऑनलाइन अप्लाई कैसे कर सकते हैं admission के लिए, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। अब इसके लिए आपको अप्लाई करता, करना होता है ऑनलाइन, और यहाँ पर सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, अपनी पर्सनल डिटेल और क्लास टेंथ के जो मार्क्स हैं उनकी डिटेल को आपको एंटर करना होगा। साथ में आपकी जो लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ है, सिग्नेचर है कैंडिडेट के, सिग्नेचर पेरेंट्स के, और टेंथ की जो मार्कशीट है वो आपको अपलोड करनी होगी। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको कौन-कौन सी सीट यहाँ पर अवेलेबल है, आपको डिस्ट्रिक्ट एंड स्टेट वाइज आपको पूरी की पूरी लिस्ट यहाँ पर दी गई है। आप आराम से लिस्ट को चेक कीजिए और जहाँ से भी अप्लाई आप करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। इसके बाद इसकी जो नोटिफिकेशन है उसको ध्यान से जरूर पढ़ लीजिएगा अप्लाई करने से पहले, और एज क्राइटेरिया भी ध्यान से चेक कर लें। 1 जून 2002 से 31 मई 2006 दोनों डेटों को मिलाकर इनके बीच पैदा हुए कैंडिडेट ही इसमें एलिजिबल है, और टेंथ क्लास पास आउट जो कि 2019-20 में हुआ है वही इसमें एलिजिबल होंगे। बाकी की जानकारी फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं, वहां पर आपको इससे रिलेटेड जानकारी मिल जाएंगी। बात करते हैं कैसे आप इसमें आवेदन करेंगे। तो सबसे पहले आप करेंगे रजिस्ट्रेशन, जिसका लिंक आपको यहाँ पर दिया गया है। आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने देखिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। अब रजिस्ट्रेशन करते हुए सबसे पहले आपसे ये पूछेगा select the state in which the candidate studied class tenth. तो क्लास टेंथ उसने कहाँ से पढ़ी है उस स्टेट को आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद सेलेक्ट द डिस्ट्रिक्ट, तो आपको यहाँ पर आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, मतलब जहां से भी टेंथ की है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट से की है। इसके बाद उसका नाम आपको, कैंडिडेट का नाम आपको यहाँ पर फिल करना होगा। इसके बाद मोबाइल नंबर पेरेंट्स का आप दे सकते हैं, और उनकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आप इस कैलेंडर पर क्लिक करेंगे और जो डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको जो ये कैप्चा कोड दिया गया है, ये कैप्चा कोड फिल करके आप यहाँ से करेंगे इसको सबमिट। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है ये कंप्लीट हो जाएगा। आपको आपका जो यूजर नेम है, रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको मिल जाएगा, पासवर्ड मिल जाएगा, आप उसे नोट डाउन कर सकते हैं। साथ में आपके जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर भी सेंड किया जाएगा। अब आपको ये डिटेल्स को फिल करके बस यहाँ से लॉगिन कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप लॉगिन कर जाएंगे अपने डैशबोर्ड पर, और यहाँ पर देखिए आपको जो फेस दिए गए हैं इस फेस में आपको कंप्लीट करना है इस फॉर्म को। पहला स्टेप आपका कंप्लीट हो चुका है। सेकंड स्टेप जो है फेज टू, यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल से रिलेटेड जानकारी आपको फिल करनी होगी। तो आप क्लिक करेंगे इस click on registration form phase two वाले सेक्शन पर। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो पर्सनल डिटेल सेक्शन है ये आपका ओपन हो जाएगा। आपका जो कैंडिडेट नेम है वो आपने यहाँ फिल कर दिया है रजिस्ट्रेशन करते समय। अब आपको यहाँ पर फिल करना है आपका मदर नेम, जो कि आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं, और उसके बाद आपको यहाँ पर फिल करना है आपका फादर नेम, और ये सभी डिटेल आपके टेन की मार्कशीट के अकॉर्डिंग आप फिल करेंगे। अगर गार्जियन के आप पास रहते हैं तो गार्जियन की डिटेल भी आप फिल कर सकते हैं, नहीं तो इसको ब्लैंक छोड़ेंगे।
आइडेंटिफिकेशन मार्क में चेहरे, हाथ, पैर पर कोई भी फ्रेंड्स यहाँ पर कट का मार्क है या बर्न मार्क है या फिर कोई मोल है तो आप दे सकते हैं, नहीं है या फिर आप नहीं देना चाह रहे हैं तो आप इस समय नो मार्क्स भी कर सकते हैं। इसके बाद जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, आपकी कैटेगरी कौन सी है, जनरल है, एससी, एसटी, ओबीसी, वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है, डेट ऑफ बर्थ आपकी यहाँ पर आ जाएगी। डिसेबिलिटी आपको सेलेक्ट करनी है अगर इनमें से कोई है, अगर कोई भी डिसेबिलिटी है आप इसको सेलेक्ट करके परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी मेंशन कर सकते हैं, नहीं तो इसको ब्लैंक छोड़िए। आप यहाँ पर एरिया सेलेक्ट करेंगे, आप रूरल या अर्बन किस एरिया में रहते हैं। इसके बाद आपका आधार कार्ड ट्वेल्व डिजिट का जो आधार कार्ड नंबर है वो आप यहाँ पर फिल करेंगे और इस सेक्शन में आपको आपका जो एड्रेस है, पूरा एड्रेस जो भी आप लिखते हैं वो एड्रेस आप यहाँ पर लिखेंगे और ध्यान रखिएगा पूरा एड्रेस आपको लिखना होगा। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका एड्रेस लिखना है, इसके बाद आपको आपका डिस्ट्रिक्ट लिखना है, इसके बाद आपको आपका स्टेट लिखना है और यहाँ पर फ्रेंड्स अपना जो पिन कोड है वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे। आपका टेलीफोन नंबर, आपका mobile number, annual income of parents कितनी है तो वो आपको यहाँ पर देनी होगी। तो आपके फादर की, आपके मदर्स की, आपके पेरेंट्स की जो भी आपकी इनकम है वो आप यहाँ पर मेंशन करेंगे और ये ईयरली आपको मेंशन करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको अपलोड करना होगा आपका इमेज, जो कि फ्रेंड्स कैंडिडेट की इमेज होगी, जेपीजी फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे। 10 से और 100 के बी के बीच उसका साइज होना चाहिए। आप यहाँ पर ब्राउज के माध्यम से इसमें इसको अपलोड कर सकते हैं। अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स आपकी जब ये डाटा कंप्लीट हो जाएगी, सभी डिटेल अगर आपने फिल कर दी होंगी, उसके बाद आप यहाँ से इसको सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपका नेक्स्ट ऑप्शन एक्टिवेट होगा जो कि है टेंथ स्टैंडर्ड डिटेल्स का। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए स्कूल का नाम क्या है, तो पूरा नाम आप लिखिएगा। मैं अभी शॉर्ट में यहाँ पर एंट्री कर रहा हूँ, आपको पूरा नाम लिखना है। यहाँ पर आपको बताना है रिकॉग्नाइज है या नॉट रिकॉग्नाइज है, आप इसकी जानकारी देंगे। स्कूल की लोकेशन आपकी रूरल या अर्बन कहाँ पर है वो आप बताएंगे। ईयर ऑफ पासिंग आपको सेलेक्ट करना है। बोर्ड ऑफ एफिलिएशन आपको सेलेक्ट करना है, मतलब किस बोर्ड से आपने इसको पास किया है। अगर फ्रेंड्स आपको आपका इस लिस्ट में कोई भी बोर्ड नहीं मिलता है, आप अदर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी बोर्ड से आपने टेंथ पास की है वो आप सेलेक्ट करेंगे। अदर करते हैं तो उसको स्पेसिफाई आपको करना होगा। मीडियम क्या रहा है आपका पढ़ने का, टेंथ करने का, इन हिंदी, इंग्लिश या अदर, वो आप दे सकते हैं। अदर करते हैं तो उसको भी आपको स्पेसिफाई करना होगा और इसके बाद आप यहाँ से इसको सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपका नेक्स्ट सेक्शन है जो कि है स्ट्रीम या डिस्ट्रिक्ट ऑफ प्रेफरेंस का। तो यहाँ पर देखिए आपको ये स्ट्रीम नेम दिए गए हैं, vocational, science without mathematics, science with mathematics, humanities, commerce without mathematics, commerce with mathematics. तो आप यहाँ पर कोई भी ऑप्शन को प्रेफरेंस देना चाहते हैं वो आप दे सकते हैं और प्रेफरेंस का जो कोड रहेगा वो एक से छह रहेगा। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी आप यहाँ सब्जेक्ट को चूज करना चाहें वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। मान लीजिए आप साइंस विद मैथमेटिक्स करना चाहें आप एक कर सकते हैं। अगर साइंस विदाउट मैथमेटिक्स को भी देना चाहते हैं तो आप दो भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके अकॉर्डिंग आप जो भी प्रेफरेंस देना चाहें वो कीजिए। अगर आप मैथ लेना चाहते हैं तो मैथ से कीजिए, साइंस में के में आप बायो वायो कुछ लेना चाहते हैं तो आप उसको कीजिए, कॉमर्स लेना चाहते हैं तो कॉमर्स कीजिए, वोकेशनल करना चाहते हैं वोकेशनल कीजिए। इसके बाद आपको district preference first two one three आपको मेंशन यहाँ पर करना होगा। तो जो भी आप यहाँ प्रेफरेंस देंगे उसके अकॉर्डिंग देखिए आपको यहाँ पर जो आपके डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। अब जहां जहां पर भी सीट अवेलेबल है उसका डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सेकंड डिस्ट्रिक्ट का आपको यहाँ पर देना है, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना चाहें सेकंड वो कर सकते हैं। तीसरा डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस देना है, तीसरा भी आप दे सकते हैं। और ये करने के बाद ही आप इसको यहाँ से नेक्स्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट की आपको जो है मेंशन करने के बाद मैंने यहाँ पर सिर्फ एक ही डिस्ट्रिक्ट मेंशन किया है क्योंकि मुझे अदर डिस्ट्रिक्ट में जाकर पढ़ने की जरूरत नहीं है या फिर मेरे चाइल्ड को पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर आप यहाँ पर चाहते हैं कि आप सिर्फ अपने होम डिस्ट्रिक्ट के लिए अप्लाई करें, कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं अदर डिस्ट्रिक्ट भी आप अप्लाई करें तो आप अदर डिस्ट्रिक्ट भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको अंडरटेकिंग यहाँ पर देनी होगी, आपका सिग्नेचर आपको अपलोड करना है और पेरेंट्स का सिग्नेचर आपको यहाँ पर अपलोड करना है। तो फ्रेंड्स पेरेंट्स के अपलोड करने के बाद सिग्नेचर और आपका खुद का सिग्नेचर यहां पर अपलोड करने के बाद जो ये कैप्चा कोड दिया गया है, ये कैप्चा कोड आपको फिल करना है और उसके बाद यहां पर सबमिट करना है। सबमिट करने से पहले फ्रेंड्स जो भी आपने डिटेल यहां फिल की है वो आप जरूर चेक कर लें, क्योंकि सबमिट करने के बाद आप कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे। इस चीज का आपको ध्यान रखना है और एक बार सबमिट कर देंगे उसके बाद आप एडिट नहीं कर पाएंगे, इसलिए इस ऑप्शन को चेक कीजिए। कोई भी गलती है, मान लीजिए आपने स्कूल लोकेशन या फिर आपने कोई भी अदर ऑप्शन, मान लीजिए आपने एनुअल इनकम गलत भर दी है तो आप बैक जाकर उसको सही कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर देखिए जो ऑप्शन है अपलोड टेंथ क्लास डिटेल का, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं और उसके बाद अपनी डिटेल्स जो है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। अब आपके मार्क सिस्टम है तो मार्क पे क्लिक कीजिए, अगर आपका ग्रेड सिस्टम है तो आप ग्रेड पे सेलेक्ट कीजिए। आप कोई भी ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर आपकी सब्जेक्ट डिटेल्स हैं। तो सबसे पहले आपने क्या-क्या सब्जेक्ट टेंथ में पढ़ी है यहाँ पर आपको एंटर करना है। मैक्सिमम मार्क मतलब कितने नंबर्स का आपका पेपर हुआ था ये आप यहाँ एंटर कर सकते हैं और आपके कितने नंबर्स आए हैं वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपके नंबर्स हैं वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर जो आपकी एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स हैं उसकी जानकारी आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको देखिए नीचे एक ऑप्शन मिलेगा गेम्स एंड स्पोर्ट्स का, एनसीसी का, स्काउट्स एंड गाइड का। तो आपके अकॉर्डिंग अगर आपने मान लीजिए इसमें से किसी में भी पार्ट ले रखा है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं है तो आप इनमें नन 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 ही रहने देंगे। और इसके बाद यहाँ पर है आपकी मार्कशीट अपलोड, अपनी जो भी मार्कशीट है वो आप यहाँ से अपलोड कर सकते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर इसको सेव डाटा कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आपका जो यहाँ पर एक मैसेज मिलेगा, जो आपका फेज थ्री है वो भी आपका कंप्लीट हो चुका है, मतलब ओवरऑल आपका फॉर्म कंप्लीट फिल हो चुका है। अब आप यहाँ से आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है उसे डाउनलोड कर सकते हैं।
इसके लिए फ्रेंड्स जैसे ही आप उस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, प्रिंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म का नीचे आपको एक टैब मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे और अपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो निकालकर अपने पास रख लेंगे। अगर फ्रेंड्स मान लीजिए आपका विंडो ओपन नहीं होती है तो आपको एक ऊपर देखिए पीले रंग का पॉपअप खुलेगा, आप यहाँ ऑप्शन पर जाएंगे और यहाँ से इसको अलाउ कर देंगे इस पॉपअप को, और उसके बाद आपका जो भी नेक्स्ट विंडो है जहां से अपना प्रिंट आउट ले सकते हैं वो आपका ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की नवोदय विद्यालय समिति में ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो कि फ्रेंड्स एडमिशन क्लास 11 2020 एंड 21 के लिए निकाला गया है, वो आप कैसे फिल कर सकते हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं, क्या-क्या क्राइटेरिया है, क्या-क्या डिटेल्स आपको फिल करनी है, सभी के बारे में हमने इस वीडियो में बात की है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिएगा और डिस्क्रिप्शन में जाकर आप डिटेल को चेक कर सकते हैं। तो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel and last thanks for watching.